Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लेकर आई हूँ एक और veg thali की रेसिपी। तो यहाँ बनाएंगे Matar Paneer. इसके लिए हमने लिया है एक गिलास पानी। जब ये हल्का सा गर्म हो जाएगा इसमें आपको डालने हैं टमाटर। तो यहाँ मैंने चार टमाटर लिए हैं जिसे मैंने बीच में से कट कर लिया है। और ये मैंने लिए हैं दस से बारह Kaju. यदि आपके पास में टुकड़ा Kaju होता है ना तो वो भी चलेगा। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि चीज़ें जल्दी हो जाए। ढक देते हैं। तीन से चार मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है। यह हमने ली है 150 ग्राम मटर, ये फ्रोज़न मटर है। यह हमने लिया है 250 ग्राम Paneer. तो पहले हम इसे कट कर लेते हैं। मैं इसे स्क्वायर शेप में बना रही हूँ, आप चाहें तो इसे ट्रायंगल शेप में कर सकते हैं। जैसा आपको शेप सही लगे आप ऐसा कर सकते हैं, टेस्ट वही आने वाला है। तो ये मैं एक साथ कर रही हूँ ताकि ये एक साथ जल्दी कट हो जाएगा। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से जितना बनाना चाहें बना सकते हैं। मसाले की क्वांटिटी भी उसी हिसाब से आप कम ज़्यादा कर देना। यह जितना मैंने लिया है मैं उसी हिसाब से सभी मसाले यूज़ करूँगी। तो ये हमने कट करके तैयार कर लिया है और यहाँ पर इसे हम चेक कर लेते हैं। टमाटर से स्किन अलग होने लगी है। गैस को हम बंद कर देते हैं और इसे हम अलग प्लेट में निकालेंगे और इसे आपको पूरी तरह से ठंडा होने देना है। गरम आपको इसे नहीं पीसना है। तो जब ये ठंडा हो जाएगा तब आपको इसे इस तरीके से ये स्किन इसकी अलग करनी है। तो इसी तरीके से हम बाकी सभी टमाटर तैयार कर लेंगे। तो ठंडे हो गए हैं। मिक्सर जार लिया है हमने, उसे हमें पीस लेना है। इसमें पानी की ज़रूरत नहीं, ईजिली पिस जाता है। आपको इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार करना है। तो ये तैयार हो गया है। अब यहाँ पर हम कढ़ाई में लेंगे ऑयल। इसी के साथ में इसमें जाएगा Paneer जो हमने काट के रखा हुआ है। Paneer को हल्का सा आपको फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है। यदि आप Paneer को ज़्यादा गोल्डन कर दोगे ना तो उससे होगा क्या, Paneer ग्रेवी में जाके टाइट हो जाता है। आपको इसे हल्का सा गुलाबी होने तक भूनना है बस। इससे होता क्या है कि Paneer टेस्टी लगता है और वो ग्रेवी में जाके टूटता भी नहीं है। तो इससे बीच बीच में इस तरीके से पलट सकते हैं। तो आपको इसे एक से दो मिनट ही करना है। तो यहाँ पर ये Paneer हो गया है। अब इससे ज़्यादा आपको इसे फ्राई नहीं करना है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और मैं आपको इसे दिखा भी देती हूँ कि Paneer कितना सॉफ्ट रहता है। यदि आप इसे ज़्यादा फ्राई कर दोगे अभी तो ये सॉफ्ट लगेगा, फिर बाद में ये ग्रेवी में जाकर थोड़ा सा टाइट हो जाता है।
अब ये जो बाकी का ऑयल बचा है ना, हम इसी में हमारी सब्ज़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर सब्ज़ी के लिए हमने लिया है आधा चम्मच Jeera, इसी के साथ में दो दालचीनी की स्टिक, दो तेज पत्ते लिए हैं। हल्का सा आपको इसे भून लेना है, फ्लेम को आपको लो रखना है। इसमें जाएगी आधा चम्मच से थोड़ा सा कम है Haldi Powder, और जो हमने टमाटर और Kaju का पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डाल देते हैं। और अब आपको इसे तब तक भूनना है जब तक कि इससे ऑयल अलग नहीं हो जाता। फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। और यहाँ पर ये भुनकर तैयार हो गया है, सरफेस पर ऑयल आ गया है। यहाँ हमने एक Hari Mirch और अदरक को इस तरीके से काट कर रखा था वो इसमें हम डाल देते हैं। और यहाँ पर हमने दो से तीन चम्मच Malai ली है। आपको इसे हल्का सा फेंटना है, ज़्यादा नहीं फेंटना है वरना मक्खन निकल आएगा। तो हल्का सा आपको इसे फेंटना है, इस तरीके से क्रीमिश हो जाएगा। आप चाहें तो इसकी जगह क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, वरना आप Malai भी यूज़ कर सकते हैं, सेम टेस्ट आता है। Malai डालने के बाद में आपको इसे लगातार चलाना है, तब तक चलाना है जब तक कि इसमें बबल्स बनने नहीं लग जाते। फ्लेम को आप मीडियम टू हाई कर सकते हैं। और यदि आप Matar Paneer में क्रीम की जगह घर की Malai का यूज़ करोगे ना, टेस्ट वही आएगा, बल्कि Malai से सब्ज़ी लाइट ही रहती है और क्रीम से वो थोड़ा सा हैवी हो जाती है। तो यहाँ हमने लिया है एक चम्मच कश्मीरी Lal Mirch Powder, एक चम्मच इसमें जाएगा Dhaniya Powder, और बस आपको इससे मिला लेना है। देखिए सूखे मसाले डालने से होता क्या है, वो ग्रेवी से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो वो थोड़ा सा ड्राई हो जाता है। तो अभी तो इसमें हम ये मटर डाल देते हैं। फ्रोज़न मटर को यूज़ करने से पहले आप दस मिनट पहले फ्रिज से बाहर निकाल के रख देना और उसे पानी भिगो कर रख देना, तो वो आराम से हो जाती है, आपको अलग से बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। तो जो हमने टमाटर और Kaju को पकाया था वही पानी मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ, आप दूसरा भी ले सकते हैं। तो अभी मैंने इसमें एक कप जितना पानी डाला है। अब इसी में हम डाल देंगे Namak. Namak हम सब्ज़ी के हिसाब से डाल रहे हैं। और अब आपको इसे चार से पाँच मिनट तक ढककर पकाना है। मटर सॉफ्ट हो जानी चाहिए और फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर देना। तो हम इसे अब चेक करेंगे। सरफेस पर ऑयल भी आने लगा है, मटर भी ऊपर आ गए हैं, मटर हो गए हैं। देखिए मैं Paneer लास्ट में डालती हूँ क्योंकि उसे आपको बहुत ज़्यादा ग्रेवी में पकाना नहीं होता है।
यहाँ पर हम मसाले ऐड करेंगे तो ये आधा चम्मच Garam masala, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, Kasuri Methi ली है। Kasuri Methi को हमने भून कर लिया है। सिंपल किसी पैन में डालना और उसे हल्का सा भून लेना, क्रश करके डाल देना। फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पर हम डालेंगे एक चम्मच जितना क्रीम। आप थोड़ा सा मलाई भी इसमें फेंट कर डाल सकते हैं। और अब सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे Paneer. Paneer डालने के बाद में आपको इसे ढककर पाँच मिनट तक पकाना है लो फ्लेम पर। कि हमने इसमें जो भी बाद में सूखे मसाले डाले हैं वो भी अच्छे से पक जाते हैं। और पाँच मिनट बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो ढककर पहले इसे हम पकाते हैं। मैं लास्ट में इसको आपको दिखाऊंगी। यहाँ पर Methi Aloo बनाते हैं। यहाँ मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं, उसे इस तरीके से कट कर लिया है। यहाँ मैंने शॉर्टकट किया है। तो जो Kasuri Methi होती है ना, उससे मैंने गर्म पानी में दस मिनट के लिए भिगो के रखा है। ये बहुत ही शॉर्टकट तरीका है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो इसका जो पानी है ना, ये हम निकाल देते हैं। और टेस्ट आपको वही Methi Aloo की सब्ज़ी वाला आना है, तो ये जल्दी बन जाती है। इसका जो पानी है उसे इस तरीके से प्रेस करके आपको करना है। तो यहाँ पर ये हमारी इंस्टेंट मेथी तैयार हो गई है। ये मैंने आधा कप Kasuri Methi ली थी जिसे भिगोया था। अपने हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो पानी हमने इस तरीके से इसका ये निकाल लिया है। यह हमने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में हम लेंगे ऑयल। ऑयल बहुत ज़्यादा इस सब्ज़ी में आपको नहीं लेना है। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो आप फ्लेम को लो कर देना। आधा चम्मच Jeera, दो पिंच Hing और इसी के साथ में इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच Haldi Powder. हल्का सा मिला लेते हैं इसे। इसमें हम डालेंगे ये आलू और ये हम इसमें डालेंगे मेथी। मेथी को थोड़ा सा फैला के डालना इस तरीके से। और अब आपको इसे इसी के साथ में भूनना है दो से तीन मिनट के लिए, ताकि जो आलू है और मेथी है उसका जो मॉइस्चर है ना वो हल्का सा ड्राई हो जाएगा। उसके बाद में हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ ही दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे। यहाँ पर डालेंगे दो Hari Mirch और आधा चम्मच इसमें हम डालेंगे Lal Mirch Powder और इसमें जाएगा आधा चम्मच Dhaniya Powder. आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हमने लिया है Aamchoor Powder.
और आधा चम्मच Garam Masala. इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, जो कि मैं भूल गई थी, बाद में याद आया था। थोड़ी सी Kasuri Methi ताकि खुशबू अच्छी आ जाए। अब आपको इसे अच्छे से मिलाना है। हमने जो भी सूखे मसाले डाले हैं ना, अब आपको इसे भूनना है। तो लो फ्लेम पर आप इसे चार से पाँच मिनट तक भून सकते हैं, बीच बीच में चलाते हुए। ये जो मसाले हैं ना, ये आपके किचन के रेगुलर मसाले हैं, बहुत ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, इसी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस Methi Aloo की सब्ज़ी लो फ्लेम पर जितना भुनेगी ना, इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। और आप इसे पूड़ी के साथ खाएं या फिर पराठे के साथ में, बहुत अच्छी लगती है। सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो गोभी आलू की सब्ज़ी के लिए यहाँ मैंने आधा किलो गोभी ली है, आलू लिए हैं दो, ये आधा कप मटर ली है, एक टमाटर को हमने पीस लिया है। और यहाँ हमने कढ़ाई में लिया है ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे गोभी और आलू। अब आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना और गोभी और आलू को आपको अच्छे से पकाना है। यहाँ पर आपको कोई गोल्डन होने तक नहीं करना है। मेन है कि गोभी और आलू अच्छे से पक जाने चाहिए। आप इसे ढककर पकाएंगे तो वो जल्दी हो जाएंगे। तो यहाँ ये हमारे गोभी और आलू तैयार हो गए हैं। इन्हें इस तरीके से भी चेक कर सकते हैं। ओवर कुक भी आपको नहीं करना है। सेम कढ़ाई में ऑयल लिया है, आधा चम्मच Jeera, यह एक तेज पत्ता लिया है, इसे हम इस तरीके से तोड़ के डाल देंगे। दो से तीन पिंच Hing जाएगी और जो हमने टमाटर पीस के रखा है वो इसमें डाल देंगे। या हम डालेंगे इसमें सब्ज़ी के हिसाब से नमक। और अब आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि इससे ऑयल अलग नहीं हो जाता। फ्लेम को आप लो कर देना। इसके बाद में इसको हम चेक करेंगे तो यहाँ ये टमाटर अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं। ऑयल इससे अलग हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से थोड़े से कम Haldi Powder, आधा चम्मच Lal Mirch Powder, ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, एक चम्मच Dhaniya Powder, आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। अब आपको इसे हल्का सा मिलाना है। इसके बाद में जो हमने मटर ली है वो मटर हम इसमें डाल देंगे और हल्का सा आपको इसे मिक्स करना है। देखिए अभी हमें इसे अच्छे से पकाना है, पर ये ड्राई है तो उसके लिए यहाँ हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ हमने लिया है आधा कप पानी और मिलाने के बाद में हम इसे ढककर पकाएंगे तीन से चार मिनट तक। तीन से चार मिनट में हो जाती है। तो यहाँ हम चेक कर लेते हैं, ऑयल भी सरफेस पर आ गया है। यहाँ हमने एक Hari Mirch और अदरक लिया है, इस तरीके से लंबाई में कटा हुआ वो हमने इसमें डाल दिया है। फिर हल्का सा मिलाया है और यहाँ पर ये मसाला तैयार है। गोभी आलू डाल देते हैं। अब आपको इसे मिलाना है। आप इसे थोड़ा सा हल्के हाथ से चलाना ताकि ये जो गोभी है और आलू है वो टूटे ना।
मिलाने के बाद में आप इसे ढक देना दो से तीन मिनट बाद फिर हम इसको चेक करेंगे। और यहाँ पर ये हमारी सब्ज़ी हो गई है। गैस को हम बंद कर देते हैं। आधा चम्मच Garam Masala और एक चौथाई चम्मच जितना हमने यहाँ लिया है काली मिर्च पाउडर, थोड़ी सी Kasuri Methi हमने भून कर ली है, ऐसे क्रश करके हम डाल देंगे। और लास्ट में फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया मिला लेते हैं इसे। तो यहाँ ही तैयार हो गई है हमारी गोभी मटर आलू की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, पूरी के साथ में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपके किचन के रेगुलर मसालों से ही हमने इसे बनाया है। तो चलिए भिंडी बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने ढाई सौ ग्राम भिंडी ली है, इसे धोकर काट कर इस तरीके से मैंने तैयार कर लिया है। आप चाहें तो इसे इस तरह की जगह गोलाई में भी काट सकते हैं। तो यहाँ आपको ऑयल लेना है, ज़्यादा ऑयल आपको नहीं लेना है। इसमें डालेंगे हम एक चौथाई चम्मच अजवाइन, दो पिंच Hing मिलाकर हल्का सा हमने भून लिया है। इसमें डालेंगे Haldi Powder एक चौथाई चम्मच। और यहाँ हमने ली है भिंडी। अब आपको इसमें डालना है लास्ट में नमक। नमक थोड़ा कम डालना, भिंडी बनने के बाद में कम हो जाती है। और मिला लेते हैं इसे। यहाँ पर हम इसे ढककर पकाएंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। पानी बिल्कुल नहीं डालना है इसमें। लो फ्लेम पर पकानी है, तीन से चार मिनट में हो जाती है। आधा चम्मच Dhaniya Powder, आधा चम्मच से कम है Aamchoor Powder, ये Lal Mirch Powder, इसी के साथ में Garam Masala मिला लेते हैं इसे। फ्लेम को आपको लो रखना है। यहाँ हम डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ Jeera पाउडर, ये ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं। और तीन से चार मिनट तक आपको इसे भूनना है ताकि जो सूखे मसाले हमने इसमें डाले हैं ना वो भुन जाएंगे। और ये भिंडी में हमने ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं किए हैं, बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। भिंडी अच्छे से भुन जाए और इस तरीके से आप काट के बनाते हो ना तो मसाले भी अच्छे से कोट हो जाते हैं। यहाँ तैयार हो गई हमारी चटपटी मसालेदार Bhindi Masala. लास्ट में हरा धनिया मिला लेते हैं इसे। यदि आपको भिंडी पूरी के साथ में पसंद है तो उसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो भिंडी बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर हम बनाएंगे मिक्स वेज पुलाव। तो यहाँ मैंने मटर ली है, शिमला मिर्च, गाजर, बीन्स, Paneer है, टमाटर के बीज निकाल के इस तरीके से काट के तैयार कर लिया है। चावल आप जितने लेना चाहें ले सकते हैं, बस उसे आधे घंटे के लिए भिगो के रख देना, रिजल्ट तभी अच्छा आता है। तो चावल को मैंने धो के भिगोया था। मसाले में दो तेज़पत्ता, थोड़ी सी काली मिर्च के दाने, दो हरी इलायची, थोड़ी सी लौंग, एक बड़ी इलायची, आधा चम्मच Jeera, कढ़ाई में डाल घी। तो ये पुलाव हम घी में बनाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले Paneer को आपको हल्का सा भूनना है, ज़्यादा नहीं करना है। तो ये हो गया है, एक मिनट तक हमने किया था। फिर हम इसे निकाल लेंगे और सेम घी में हम थोड़ा सा घी और बढ़ा देते हैं और ये जितने भी खड़े मसाले हैं वो सभी डाल देंगे और आपको इसे भूनना है।
तो ये खड़े मसाले भुन गए हैं, इसी में हम डालेंगे Haldi Powder. तो एक चौथाई चम्मच आपको Haldi Powder लेना है। और ये टमाटर हैं और यहाँ हमने जो भी सब्जियाँ काट के रखी हैं ना, गाजर, शिमला मिर्च, बीन्स, मटर, ये सभी हम इसमें डाल देंगे। और आपको इसे हल्का सा भूनना है दो से तीन मिनट तक। फ्लेम को आप अभी मीडियम कर लेना। आप चाहें तो इसमें फूल गोभी है, आलू भी डाल सकते हैं, वरना ये भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छे बनते हैं। आप इसे बिना किसी चीज़ के ऐसे भी खा सकते हैं। तो Hari Mirch डाल दी है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच इसमें जाएगा Dhaniya Powder और आपको इससे भी हल्का सा मिलाते हुए भूनना है। और जो चावल हमने भिगो के रखे उसका पानी मैंने निकाल दिया था। अब इन चावलों को आपको दो मिनट तक हाई फ्लेम पर इस तरीके से मिलाते हुए भूनना है। ध्यान रखिएगा चावल टूटना नहीं चाहिए, हल्के हाथ से आपको मिलाना है। देखिए चावल आपके पास कोई भी हो, इस तरीके से आप बनाओगे ना तो चावल अच्छे से खिले खिले बनेंगे। देखिए चावल आप जितना चाहें आप उतना ले सकते हैं, बाकी मेन रहता है पानी। पानी आपको कितना मिलाना है कि चावल उसमें घुले ना और अच्छे से जितना आपको ज़रूरत हो उतना ही उसमें पानी लगे। तो थोड़ा पानी डालने के बाद में फिर आप चेक करना, नमक डाल दिया हमने स्वाद अनुसार और ये हमने डाला है Garam Masala आधा चम्मच, मिला लेते हैं इसे। अब देखिए पानी कैसे चेक करते हैं, इस तरीके से आप इसमें करना, एक इंच तक पानी रहना चाहिए बस। और ये लास्ट में ये जो Paneer है ये इसके ऊपर हम डाल देते हैं। ये सब मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में अच्छे से सभी चीज़ें लिख दूँगी, कन्फ्यूज़न हो तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। ढककर आपको इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है, बार बार बीच में चेक नहीं करना है। आठ से दस मिनट में ये हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम इसे चेक कर लेते हैं। एक दो चावल चेक करने से पता चल जाता है चावल सभी पक गए हैं। चावल को इस तरीके से हम कर लेते हैं, बिल्कुल भी इसमें दाना नहीं है और चावल अच्छे से पक गया है। देखिए चावल बनने के बाद में आपको इसे एक साथ नहीं मिलाना है, हरा धनिया डाल दिया है। अब इसके बाद में आपको इसे ढक देना है। तो कम से कम पाँच मिनट के लिए आपको इसको ढक देना है और उसके बाद में आपको इसे खोलना है। तो पाँच मिनट हो गए हैं, पुलाव बनकर तैयार हो गया है। आप स्टार्टिंग में फोक की हेल्प से करना। तो यहाँ देखिए बिल्कुल खिले खिले चावल बने हैं, हर एक दाना अलग अलग है। तो पुलाव बनकर तैयार है। यहाँ आटा लगा लेते हैं पूड़ी के लिए। तो जितना आप लगाते हैं उतना ले सकते हैं। नमक डाल देना आटे के हिसाब से और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको इसका डो तैयार करना है। अब पूड़ी का डो कैसे लगता है, जैसे आप रेगुलर में रोटी या पराठे लगाते हो ना, उससे थोड़ा सा टाइट लगता है। ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है वरना उसके किनारे फटने लगते हैं जब आप पूड़ी को बेलेंगे तो। पूड़ी अच्छे से फूले उसके लिए आपको आटे को अच्छे से नीट करना होता है, तभी पूड़ी अच्छे से फूलती है। एक तो ये रीज़न रहता है, दूसरा रहता है ऑयल का टेम्परेचर, वो मैं आगे आपको बताऊंगी।
तो यहाँ पर हमारे डो लग चुका है। अब इस पर हम हल्का सा ऑयल लगा देंगे ताकि सूखे ना, और 10 मिनट के लिए हम इसको लगा कर रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये अच्छे से सेट हो गया है और इसमें से हम पूड़ी बनाएंगे। तो हल्का सा नीट और कर लेते हैं और इसमें से हम पेड़े तैयार कर लेते हैं। आप जितना छोटी या बड़ी आपको पूड़ी बनानी है आप उसी हिसाब से आटा ले सकते हैं। अब आपको इससे बेलने में दिक्कत होती है तो आप चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो सूखे आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। बाकी पूड़ी बनाना तो सबको आता है। और यहाँ हमने इसे बेल कर तैयार कर लिया है, इसे फ्राई कर लेते हैं। ऑयल का टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए तभी पूड़ी फूलती है और आटे को अच्छे से नीट करना चाहिए। बस ये दो मेन रीज़न रहते हैं, बाकी पूड़ी गोल बने या ना बने वो फूलेगी ज़रूर। तो यहाँ ये हमारी पूड़ी बनकर तैयार हो गई है, इसे हम निकाल लेते हैं और जैसे हमने ये पूड़ी बनाई है वैसे ही हम बाकी सभी पूड़ी बनाकर तैयार कर लेंगे। ऑयल का टेम्परेचर याद रखना है, ऑयल का टेम्परेचर अच्छा होगा, पूड़ी एकदम अच्छे से फूली फूली बनेंगी और पूड़ियों को इक्वली आपको बेलना है। तो ये पूड़ी बना ली है, रायता बना लेते हैं फटाफट से। तो ये दही में पानी डाल के मैंने पहले से चला लिया था। नमक डालेंगे, यहाँ मैंने सफ़ेद नमक इसमें डाला है। इसमें जाएगा थोड़ी सी Lal Mirch Powder, बूंदी, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, काला नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और लास्ट में हरा धनिया रायता बनकर तैयार हो गया है। थाली लगाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये देखो गोभी मटर आलू की चटपटी सी सब्ज़ी, ये जी हमारे इंस्टेंट Methi Aloo की सब्ज़ी और मसालेदार भिंडी, और ये है जी Matar Paneer, और ये है बूंदी का रायता, और ये हमारा वेज पुलाव। ये सभी चीज़ें बनाना बहुत आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाती है। और ये रही जी हमारी गर्मा गर्म फूली फूली पूड़ियाँ। यहाँ हमने रखा है जी पापड़, यहाँ पर है ये बूंदी का लड्डू। तो यहाँ ही तैयार हो गई है हमारी quick veg easy and tasty veg thali की रेसिपी। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।